नमस्कार दोस्तों, ओम नमः शिवाय, जय श्री बालाजी, हर हर महादेव। मैं सूरज यादव आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel पर, जिसका नाम है ghost stories by yadav ji, जहां मैं आपके लिए लाता हूं सच्चाई पर आधारित भूत प्रेत और काली शक्तियों की डरावनी और खौफनाक कहानियां। तो चलिए बिना समय गंवाए शुरू करते हैं आज की एक और सच्ची और डरावनी कहानी की। कहानी शुरू करने से पहले मैं आप सभी लोगों का एक दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं कि आप लोगों ने मेरी पुरानी वीडियोस को इतना सपोर्ट किया। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। आज की कहानी है दो कपल्स के बारे में, आकाश, नीलम, प्रशांत और ईशा। इसमें आकाश और नीलम बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड हैं, प्रशांत और ईशा दोनों हस्बैंड वाइफ हैं। ये चारों लोग बहुत ही अच्छे दोस्त हैं आपस में, हमेशा एक साथ उठना बैठना, खाना पीना, घूमना। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कहानी मुझे पता कहाँ से चली। तो आज की कहानी मुझे सुनाई है मेरे ही बेस्ट फ्रेंड अंकित गौतम ने, जो कि इन्हीं के ऑफिस, गुड़गांव वाले ऑफिस में काम करता है। आकाश गौतम के बॉस का बेटा है और बिल्कुल सेट लाइफ आकाश की। रईस घराना, नौकर चाकर, गाड़ी, बंगला, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है इसके जीवन में। ऑफिस में तो बस ये टाइम पास के लिए आता है, कहीं अपने डैड की डांट ना खानी पड़े इसे। एक नंबर का मस्तीखोर लड़का है और ऐसे ही हैं इसके दोस्त। पूरे दिन ऑफिस में बैठे बैठे बस शाम का प्रोग्राम बनाना, कोई काम धाम नहीं करना है, बस शाम का प्रोग्राम बनाना है कि आज शाम को कहाँ जाना है। कोई डिस्को, पब, कुछ नहीं छोड़ा इसने। दिल्ली, फरीदाबाद, गुड़गांव का हर फ्राइडे नाइट को कहीं ना कहीं बाहर घूमने जाने का प्लान पहले से रेडी रहता है इसका, और अपने साथ बाकी उन तीनों को भी ले जाता है। और ये तो थी कि दिल्ली के आसपास रोज़ की कहानी है ये वाली तो। और बात करें वीकेंड की, तो भारत का कोई कोना नहीं छोड़ा इन्होंने। शिमला, लद्दाख, गोवा, जम्मू कश्मीर, राजस्थान और पता नहीं कहाँ कहाँ घूम चुके हैं ये लोग। इन चारों की टोली हर हफ्-, हर फ्राइडे को निकल पड़ती है शाम को। इस फ्राइडे आकाश अपना प्लान बताता है बाकी तीनों को कि आज रात को ना हम लॉन्ग ड्राइव पर चलेंगे, दिल्ली से तमिलनाडु, भारत के बिल्कुल एकदम कोने तक होके आएंगे। और हाँ, छुट्टी ले लेना पहले से ही सबके सब एक हफ्ते की, पहले ही बता रहा हूँ, कहीं बाद में बोलो को बताया नहीं था। प्रशांत बोलता है छुट्टी तो ले लेंगे कोई नहीं एक हफ्ते की, लेकिन जाएंगे कैसे ये तो बता। फ्लाइट से चलेंगे, ट्रेन से चलना है, कैसे? बोला नहीं, वो मैंने नई वाली ब्लैक कलर की जो फॉर्च्यूनर ली है ना अभी, उससे चलेंगे। हम चार लोग हैं और उसमें कैंपिंग वैम्पिंग का सब सामान रख लूंगा। बोला कैंपिंग का सामान, उसका क्या करेंगे?
बोले इस बार रुकने के लिए ना हम कोई होटल वोटल नहीं रुक में रुकेंगे, इस बार क्या करेंगे, ये अलग टाइप का एडवेंचर होगा हमारे लिए कि हर स्टेट की जो भी अनछुई जगहें हैं जहां पर कोई नहीं जाता हो, नेचर की ब्यूटी का मजा लेंगे एकदम, भीड़ भाड़ वाले एरियाज नहीं, इस बार देखेंगे एकदम सुंदर सुंदर जगह और बिल्कुल एकांत वाली, जहां पर कोई नहीं जाता हो और देखने में सुंदर हो। और नाइट स्टे के लिए भाई कैंप में रहेंगे, कोई होटल वोटल नहीं, देखना मजा आएगा बहुत एकदम। तो वो चल पड़ते हैं और दो दिन में घूमते फिरते मध्य प्रदेश के एकदम बीहड़ इलाके में पहुंच जाते हैं। और स्टेट हाईवे के साथ बह रही एक नदी जो है, नहर कह सकते हैं उसे क्योंकि छोटी सी नहर है, उसके किनारे पर रात को आज अपना कैंप लगाने का प्लान बनाते हैं कि आज कैंप यहीं लगाएंगे, एरिया भी बढ़िया लग रहा है, शांति वांति एकदम, और यहाँ से नज़ारा बहुत बढ़िया आ रहा है। तो यहीं से शुरू होती है इस कहानी की भयानक शुरुआत। कैंप वैम्प लगा के ये लोग रेडी हैं और देखिए गाड़ी थोड़ी सी दूर खड़ी करके, गाड़ी तो रोड के साइड किनारे में ही लगा दी इन्होंने, और थोड़ा सा ऊपर हल्का सा एक टीले पर अपना कैंप लगा लिया जहां से इन्हें पूरा व्यू दिख रहा है रात का। गाड़ी में से निकाल के बियर वियर की बॉटल्स के आज बिल्कुल एंजॉय करेंगे एकदम आराम से। और सुना है कि रात को ना नदी और नहर के किनारे पे, और एमपी वैसे है ये, यहाँ पर रात को शेर वेर या जानवर आते हैं रात को पानी पीने के लिए, या सुबह सुबह आते हैं, तो उन्हें फिल्म करेंगे, उनकी वीडियो बनाएंगे। तो टाइम हो जाता है लगभग दस ग्यारह बजे का। दस ग्यारह बजे आप जानते हैं कि ये बीहड़ इलाका एकदम, और यहाँ से कोई गुजरता नहीं है। गांव का एक आदमी गुजर रहा होता है, तो इन्हें रास्ते में देखता है और देखते बोलता कि भैया लोग आप यहाँ कहाँ रुके हुए हैं, यहाँ पर कौन है आप लोग? तो बताते हैं ऐसे ऐसे हम घूमने जा रहे हैं और हमने अपना ही कैंप लगा लिया है, सुबह चले जाएंगे यहाँ से। तो वो आदमी बोलता है कि देखो भैया मैं इस बगल वाले गांव से ही हूँ और मैं आपको बता दूं ये जगह ना थोड़ी सही नहीं है जहां आप रुक रहे हो, नदी किनारे रात को यहाँ जानवर वानवर पानी पीने के लिए आते हैं, ऐसा ना हो आप किसी जानवर का शिकार हो जाओ। बोला नहीं नहीं हमारे पास अपनी गन वन सब है, और जैसे कि मैंने आपको बताया कि आकाश जो है बहुत बहुत बड़े परिवार का लड़का है, तो पर्सनल सिक्योरिटी के लिए इसने गन भी इशू करा रखी है अपने लिए। तो वो आदमी बहुत जिद करता है कि आप एक काम करो, अगर आपको रात को रुकने के लिए कोई जगह नहीं है ना तो आप हमारे गांव चलो, हमारे गांव की हम आपको वहाँ पे जगह दे देंगे, आप लोग आज रात वहाँ रुक जाना और सुबह आपको जहाँ घूमना हो आप घूमना। देखिए आप किसी और जगह से आए, आप हमारे मेहमान हैं। पर आकाश का तो मन था ना कि भाई हमें तो नाइट स्टे ऐसे रोड पे करना, नहर किनारे करना है। वो नहीं मानता, बोला नहीं नहीं आप जाओ हम अपने आप समझ लेंगे। बोला भैया ये रात को जो ये जगह है ना, ये यहाँ पर कुछ ऐसी गतिविधियाँ होती हैं कि आप भूत प्रेत वगैरह में विश्वास करते हैं, आत्माओं में, पिशाच में?
तो जब ही आकाश और बाकी सब दो, आकाश और प्रशांत बात करते हैं, बोला यार देख ऐसा भाई, हमें डरा वरा मत तू, तो सोच रहा है कि वैसे नहीं जा रहे तो वैसे चले, लूटने वूटने का प्रोग्राम तो नहीं है हमारा। बोला नहीं नहीं भैया जी ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं तो आपको समझा रहा हूँ, बाकी यहाँ रात को रुक-, रुकना खतरे से खाली नहीं है, आप समझ लो बिल्कुल। वो आदमी ये बात कह के एकदम चला जाता है वहां से। मुश्किल से आधा एक घंटा और बीतता है, ये लोग अपना खाना पीना चल रहा है, वो छोटा सा बाहर कुर्सियां वुर्सियां डाल रखी हैं, अभी अभी टेंट के अंदर नहीं सो रहे हैं, बाहर कुर्सियां आग वाग जला के बाहर बैठे हैं आराम से, और बियर शेयर चल रही हैं खाने पीने के लिए, बढ़िया एकदम मौज हो रही है इनकी एकदम। तभी नीलम देखती है कि थोड़ी सी दूर, मतलब लगभग सौ मीटर दूर, सौ दो सौ मीटर दूर लगभग दस बारह लोग आए हैं एकदम नदी के किनारे, और वो ऐसे आ रहे हैं जैसे किसी की लाश को अपने कंधे पर ले, जैसे अर्थी देते हैं ना किसी को, तो वो अपने कंधों पर, चार लोगों ने तो अपने कंधों पर एक बॉडी ले रखी है और बाकी सब लोग उनके साथ साथ चले आ रहे हैं। और ये ना नॉर्मल पोशाक में नहीं लग रहे थे, मतलब नॉर्मल कपड़ों में नहीं थे ये लोग, सब ने काले कपड़े पहने हुए हैं और ये लोग उस बॉडी को नदी के किनारे एकदम रख देते हैं, आग वाग जलाकर और शुरू करते हैं अपना कुछ कर रहे होते हैं मतलब वहां पर। तो नीलम आकाश को बोलती है, आकाश देखो ये, ये देखना वहां पर इतने सारे लोग, यहाँ पर क्या रात को बॉडी वॉडी जलाते हैं? हिंदू धर्म में तो ऐसा कुछ है नहीं कि रात को इतने बजे, बताओ रात को बारह बज रहे हैं और ये पता नहीं क्या कर रहे हैं यहाँ पे। तो प्रशांत बोलता है कि ऐसा तो नहीं कोई तांत्रिक वांत्रिक हैं ये, कुछ लोग क्या करते हैं ना सिद्धि विद्धि करने के लिए और ऐसा। तो आकाश बोलता देख चुप रहे, कहाँ से आता है तू, हरकतें यार तो कमाल कर रहा है ये, ये कुछ होगा, ये देख कुछ ऐसा ना हो ये कुछ और करने के चक्कर में आए हो यहाँ पर, ये किसी को मार के ना हो सकता है किसी को बहाने लाए हैं यहाँ पे। तो भाई अगर मार के लाते ना तो किसी को ऐसे अर्थी पे थोड़ी लेके आते हैं, वैसी लपेट लपाट के लाते और फेंक देते नहर में। तो बोला चलो एक काम करो, आपस में लड़ो मत, देखते हैं क्या कर रहे हैं। तभी वो लोग वहां पर जो हैं आग वाग जलाकर और अपनी पूजा पाठ शुरू कर देते हैं। और तभी आकाश क्या करता है, अपना कैमरा निकालता है अंदर से और कैमरा लेके बैठ जाता है। बोलो जो कुछ भी करेंगे ना उसे हम शूट करेंगे। आजकल आप जान रहे हैं कि यूट्यूब का ज़माना इतना चल रहा है कि आदमी कुछ भी देखता है, अगर रोड पर किसी का एक्सीडेंट हो जाता है ना तो उसके इलाज से पहले लोग उसकी वीडियो बनाने लग जाते हैं। तो ये क्या करता है, वीडियो बनाने लग जाता है उनकी, और वो देखता है कि कैमरे में ना सब कुछ साफ नहीं आ रहा है, क्योंकि ये लोग उससे बहुत दूर हैं। तो वो क्या करता है, एक काम करते हैं, सबसे बोलता है कि एक काम करो, चलते हैं थोड़ा पास से इनकी वीडियो बनाते हैं। अब जो प्रशांत है ना वो थोड़े नॉर्मल से घर से लड़का है, तो वो डर रहा है, बोला भाई छोड़ना, वो क्या कर रहे हैं, उन्हें हमसे क्या मतलब है, हम अपना यहाँ मजे लेते हैं, उन्हें करने दे जो कर रहे हैं।
अब आकाश का तो एडवेंचर चढ़ा हुआ ना दिमाग में, बोला नहीं नहीं यार चल एक काम कर, तुम नहीं जा रहे तो मैं जाके चल वहाँ वीडियो बना के लाता हूँ उनकी, देखूँ क्या कर रहे हैं ये लोग। बोला नहीं नहीं एक काम कर, अकेले मत जा, मैं भी चल रहा हूँ तेरे साथ। और वो दोनों लड़कियां वहीं रुक जाती हैं और आकाश और प्रशांत उस तरफ चले जाते हैं। एक पेड़ के पीछे छुपकर वो अपना क्या करते हैं, वीडियो बनाने लगते हैं। और देखते हैं क्या कि जिसको वो लेकर आए हुए थे ना, जिसको बोलने के लाश लेके आए हैं, वो सच में एक लाश ही थी। लेकिन लाश थी एक अधजली बॉडी, आधी जली हुई। मतलब ऐसे समझ लीजिए आपके कोई चिता में से पंद्रह बीस पच्चीस मिनट जली हुई बॉडी को लेकर आ गया हो उसमें से निकाल कर। और वो लोग कर क्या रहे थे, असल में ये लोग थे तांत्रिक, तांत्रिकों की एक पूरी टोली। और ये कर क्या रहे थे, ये क्या करते थे कि उस अधजली बॉडी में से उसके मांस का टुकड़ा निकालकर, थोड़े फूल वगैरह लेकर और पता नहीं क्या क्या उनके हाथों में था वो लेकर थोड़ा सा डालते थे उस नहर में। नहर में डालने के बाद थोड़ा डालते थे उस आग में जो उन्होंने आग जला रखी है। अब आप इसे हवन, हवन तो नहीं बोलेंगे इसको, मतलब आग जला रखी है, उस आग में इसको डाल देते हैं। ऐसा करने के बाद जब ऐसा हर एक उनके मेंबर ने काम कर लिया तो जो उनका मेन हेड था, जो उन लोगों का बड़ा तांत्रिक आप कह लो इसको, जो था, वो क्या करता, उस बॉडी में से उस थोड़ा सा मांस का टुकड़ा काटता है और खुद खाता है। अब आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि ये कहीं अघोरी तो नहीं। भाई अघोरियों का जो वेशभूषा होती है ना, वो बिल्कुल अलग होती है और वो इस तरह की पूजा, इस तरह के आडंबर में विश्वास नहीं रखते। ये लोग कुछ और ही थे, काले कपड़े पहने हुए और सबके सब काले कपड़ों में। और ऐसा नहीं कि कुछ अब बाल बड़े हैं कुछ हैं, बिल्कुल नॉर्मल लोग हैं, लेकिन बस कपड़े काले हैं इनके। और ये अपनी पूजा कह लीजिए या अपनी जो तांत्रिक सिद्धि जो ये करने आए हैं उसको करने में लग जाते हैं। उनका जो अग्निकुंड है उससे परछाइयाँ निकल रही हैं, मतलब जैसे ऐसे ऊपर लपट निकलती है ऊपर, उस लपट में ऐसे ऐसा लग रहा है जैसे काला धुआं निकलता है ना, तो काला धुआं क्या है ऐसा बना देता है जिससे परछाइयाँ बन रही हैं किसी इंसान जैसी किसी चीज़ की। जैसे ऐसे इनकी ये प्रक्रिया आगे बढ़ती जाती है, तभी ये आकाश वाकाश यहाँ पीछे से देखते हैं कि जहाँ भी ये एरिया बिल्कुल सुनसान था, यहाँ अजीब सी आवाज़ें आने लगी हैं, जैसे कोई घुर्रा रहा हो, हम्म, हम्म, इस तरह की कुछ आवाज़ें। ये ना तो किसी जानवर की लग रही थी और ना किसी इंसान की। और जहाँ ये जहाँ तक ये देख रहे थे कि इनमें से कोई भी इंसान ऐसी आवाज़ें नहीं निकाल रहा था, तो ये आवाज़ आ कहाँ से रही थी? ये आवाज़ आ रही थी उस नहर के अंदर से, जैसे नहर के अंदर कोई है और नहर के अंदर से कोई बोल रहा है। अब इन लोगों को कुछ समझ में नहीं आता कि हो क्या रहा है यहाँ पर, कर क्या रहे हैं ये लोग।
असल में ये लोग, ये जो तांत्रिक है ना, ये इन्होंने पिशाच सिद्ध करे हुए हैं। पिशाच आप समझ, समझते ही होंगे कि रात को ये जो शक्तियाँ ये वाली, ये रात को ही सिर्फ सामने आती हैं, तभी एकदम बहुत तेज़ से आग जलती है। वो कुछ मंत्र वंत्र पढ़ रहे हैं वहाँ पर और एकदम तेज़ से जैसे आग जल रही है और आग में आप अचानक से पेट्रोल डाल दें तो कैसे एकदम से आग लगेगी, ऐसी आग लगती है। और उस आग में से इतनी बड़ी लपट उठती है और उस लपट में उन्हें किसी का चेहरा दिखाई देता है। चेहरा मतलब ऐसा नहीं कि किसी इंसान का चेहरा, लेकिन ऐसा लगता है किसी इंसानी चेहरा बना हुआ है। और उनमें से एक आदमी इनको देख लेता है। ये धीरे धीरे आगे बढ़ते चले आ रहे हैं आकाश और प्रशांत, और वो देख लेता है। एकदम से वो आग बुझ जाती है। जिस आग की इतनी तेज तेज लपट उठ रही थी वो आग एकदम बुझ गई। असल में हुआ क्या है मैं आपको बताता हूँ। ये एक तरह की सिद्धि कर रहे थे, इसे शमशान सिद्धि बोला जाता है। हालांकि करी तो शमशान में बैठ के जाती है, लेकिन ये लोग क्या कर रहे थे, इस बॉडी को लाकर और अपने जो इन्होंने पिशाच सिद्ध करे हुए हैं उनके साथ मिलकर एक नई तरह की सिद्धि प्राप्त करना चाहते थे। तो इनकी सिद्धि हो गई खंडित। देखकर एकदम इनको वो आग बबूला हो जाते हैं, क्योंकि कई सिद्धियां ऐसी हैं जिसमें जो लोग ये सिद्धि कर रहे हैं अगर उसके अलावा कोई देख ले तो ये सिद्धियां उनकी खराब हो जाती हैं, मतलब खंडित हो जाती हैं, और उसके बाद वो इस सिद्धि को दोबारा कभी नहीं ले सकता। पता नहीं कितने समय से ये लोग इसकी कोशिश कर रहे होंगे और देखते के साथ एकदम आग बबूला हो जाते हैं। और देखते कि इनके पास अपने हथियार निकालकर छोटे छोटे, मतलब छोटे नहीं बड़े बड़े चाकू थे इनके पास, वो चाकू लेकर एकदम इनकी तरफ भागते हैं सब। अब कहाँ ये दो लोग और कहाँ वो इतने सारे भागते अपनी तरफ देखकर ये लोग भी भागना शुरू कर देते हैं, लेकिन कहाँ तक भागेंगे और वहाँ लड़कियां तो बैठी हैं। तो भागते भागते जैसे ही उस तरफ जाते हैं तो आकाश अपनी गन निकालता है और गन से हवा में तीन चार फायर कर देता है ताकि लोग डर जाएं। अब आप समझो, जो लोग रात को बारह बजे एक सुनसान बीहड़ इलाके में जहां कोई इंसान तो क्या कोई जानवर भी नहीं दिख रहा है, ऐसे इलाके में आ सकते हैं, तो उन्हें क्या गोली का डर लगेगा किसी का? वो लोग फिर भी इनके पीछे पड़ जाते हैं। अब आकाश की बंदूक में शायद दो तीन गोलियां और रह गई होंगी, ये सारी गोलियां फायर कर देता है हवा में ताकि डर के किसी तरीके से भाग जाएं। एक गोली तो ये लगभग उनके उनके पास भी मारने की कोशिश करता है कि किसी को लगे अपनी जान तो बचे। गोलियां खत्म और ये लोग उन्हें पकड़ लेते हैं। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारी सिद्धि खराब करने की?
कौन हो तुम, किसने भेजा है तुम्हें यहां पर? तो आकाश और ये प्रशांत बताता है कि देखो पहले दूर हटो, हो कौन तुम लोग, हम तो यहाँ घूमने आए थे। बोले घूमने आए थे तो हमारी सिद्धि हमारे बीच में क्यों विघ्न डाला हमारी सिद्धि में तुमने, अब तुम मारे जाओगे। तो लड़कियां बहुत रोने लग जाती है, बोला नहीं नहीं अंकल हमें छोड़ दो, ये हम लोग तो बस घूमने आए थे और यहाँ हम लोग तो बस छोटी सी वीडियो बना रहे थे, हमने देखा आप लोग पता नहीं वहाँ क्या कर रहे थे। तभी उनमें से एक बोलता है कि गुरुजी लग रहा है इसने हमारी वीडियो वीडियो सब बना ली है, अब इन्हें छोड़ना ना खतरे से खाली नहीं होगा। तो वो गुरुजी बोलते हैं कि खतरे से खाली क्या, अब हमारी सिद्धि यही पूरी करवाएंगे। हमने जो एक वो बलि दी है उस लाश की, अब वो तो हमारी खंडित हो गई, अब हम जीवित नर बलि देंगे इनकी, जब ही जाकर ये जो पिशाच हैं ये खुश होंगे और हमें एक नई सिद्धि मिलेगी। तो ये लोग इन्हें बांध कर और उस तरफ ले जा रहे होते हैं जहां पर वो पहले से वो लाश रखी हुई थी। उस लाश को नदी में बहा देते हैं और पता नहीं क्या मंत्र वंत्र पढ़ते हैं और इनको क्या सुंघाते हैं, इन सब के सब के लोगों को, इन चारों को बेहोश कर देते हैं। वहीं जो आदमी यहाँ से थोड़ी देर पहले गया था, गांव बिल्कुल उनका इस नहर के पार गांव है उन लोगों का, तो इतनी सारी फायर की आवाज़ आप समझ रहे होंगे, बिल्कुल सुनसान रास्ता, बिल्कुल सुनसान एरिया, और वहाँ पर पाँच छः राउंड फायर हो जाए अगर तो पता चल जाता है लोगों को आसपास के हाँ कुछ हो रहा है वहाँ पर। तभी गांव वाले एकदम से वहाँ से चल देते हैं, एकदम तो नहीं मतलब थोड़ी बहुत देर बाद चल देते हैं। और इतने ही ये लोग यहाँ पर जो ये तांत्रिकों की पूरी टोली है, ये अपनी पूजा जो पहले कर रहे थे अब दोबारा से एक हवन कुंड बनाते हैं, दोबारा से सब कुछ नया, लकड़ी वकड़ियाँ तोड़कर फिर से शुरुआत कर देते हैं, फिर वो अपनी पूजा शुरू कर देते हैं, वही अपने मंत्र वंत्र, हे पिशाच देवता आज हम तुम्हें बलि चढ़ाएंगे एक जिंदा इंसान की, आज तक तो हम तुम्हें आज जली लाशें खिलाते आए हैं, आज तुम्हें ये चार चार नर बलि देंगे हम। और पता नहीं वो क्या क्या मंत्र बोलकर और क्या करने लग रहा है। तभी वहां से कुछ गांव वाले लठ वट लेकर, आप जानते हैं कि लोग सोच रहे हैं ऐसा ना कोई हमारे किसी आदमी के साथ कुछ हो गया हो, ये गोली वोली की आवाज़ आ रही है, तो वहां से दस बारह लोग आ रहे होते हैं और वो दस बारह लोग भी इन्हें देखकर एक बार को तो हल्का सा डर जाते हैं, उन्हें पता होता है ये कौन है। गांव वाले एकदम से चिल्लाते हुए आते बोले भागो यहाँ से, तुम लोगों ने तो जीना हराम कर दिया है लोगों का, क्या क्या कर रहे हो यहाँ पे, ये काला जादू करने वाले तुम वही हो ना जो जंगल में रहते हो अंदर। और भाग कर आते हैं एकदम से और उनके ऊपर लठ वट लेकर उन्हें देखते ही ये दस बारह, देखिए दस बारह लोग ये भी हैं और दस बारह लोग वो भी हैं, लेकिन क्या है कि गांव के लोग अब जानते हैं कि इन गांव वालों से भिड़कर हम कहाँ जाएंगे, ये लोग भागना शुरू कर देते हैं, मतलब थोड़ा सा पीछे हट जाते हैं। तभी उनका जो गुरुजी होता है उसमें बड़ा तांत्रिक, वो बोलता है हमारे बीच में मत आओ, नहीं तो तुम्हारे गांव का भी नाश कर देंगे हम। तो उनमें से गांव वाँव के लोग होते हैं, आप जानते हैं गांव के लोग अगर ऐसे डरने लग जाएं तो बस चल लिया उनका काम। तो बोला हमारे गांव का नाश करेगा साले, आप तेरा ही नाश कर देंगे। एक काम करो, पकड़ो आज इनके हाथ पैर तोड़ दो, ये बहुत यहाँ पे काला जादू करते हैं ना, हमने अक्सर देखा है इन लोगों को, आज तक तो हम तुम्हें कुछ बोलते नहीं थे, और इन बच्चों को कैसे तुमने यहाँ क्या क्या कर दिया, मार दिए क्या बच्चे ये? तो बोला अभी तो मारे नहीं है, लेकिन हाँ इनकी बलि देने ही वाले थे हम, और तुम लोग आगे बीच में। वो लोग भागते हैं लठ लेकर। बोला तुम्हारी ऐसी की तैसी ससुरो, तुमने भागते भागते वो पीछे आते हैं और वो लोग जाते जाते वो बाबा बोलता उनमें से जो था, ना तो ये चारों बचेंगे और ना बचेगा तुम्हारा गांव। अब हमारी पूजा लगभग पूरी होने वाली थी और अब इनके इनको ले जाकर यहां से कोई फायदा नहीं है, ये यहीं अपनी बलि देने आएंगे अपने आप, तुम देखना, और तुम्हारे गांव का नाश हम इन्हीं के हाथों करवाएंगे। गांव के लोग पत्थर वत्थर फेंक के मारते हैं और वो लोग भाग जाते हैं वहां से। और जो आदमी थोड़ी बहुत देर पहले देख के गया था इनको यहाँ से, वो पास आता, बोला हाँ यही ये ये वाला, ये दोनों लड़के थे यहाँ पर जो मैं मैंने उनमें उसने हो सकता है अपने घर में जाके वहाँ पर गांव में किसी को बताया भी हो कि वो गांव के किनारे में एकदम नहर के किनारे कुछ लोग रुके हुए हैं। बोले यही थे, ये वाले साहब थे। तो उनमें से एक बुजुर्ग बोलता है कि देखो ये लोग ना बेहोश लग रहे हैं हमें, अब यहाँ छोड़ना तो उन्हें खतरे से खाली है नहीं, एक काम करो इन्हें गाँव ले चलो। तो वो लोग कैसे लाद लूद के इन्हें उनकी गाड़ी में लाद वाद के इन्हें गाँव ले जाते हैं। गाड़ी थोड़ी दूरी खड़ी थी इनकी, तो उनमें गाड़ी में लाद के इन्हें ले जाते हैं। गांव में पहुंचते के साथ ही एक गांव में छोटा सा डॉक्टर, हर गांव में ही मिलेगा आपको, बुलाकर उसे देखते हैं कि भाई देखो एक बार क्या हो गया इनके साथ, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ऐसा ना हो उनके गला वाला दबा दिया हो, कुछ कर दिया हो। तो डॉक्टर इनको बोलता कुछ नहीं है, नॉर्मल सांस वांस चल रही है, काम करो पानी वानी की छींटे मारते हैं और वो उठ जाते हैं। अब जैसे ही ये लोग चारों उठते हैं तो गांव वाले एकदम देखते रह जाते हैं, छोड़ दो हमें, छोड़ दो। लड़कियों के मुंह से भी आदमी जैसी आवाज आ रही है। ये लड़के जिस जो लोग आराम से पकड़ रहे हैं कि भैया उठ जाओ उठ जाओ, इन्हें धक्का दे दे के भाग रहे हैं। और ऐसी इनकी हरकतें ऐसी हैं कि जैसे इनके अंदर कुछ कोई और कोई आत्मा, कोई प्रेत इनके अंदर अंदर हो। अलग सी आवाजें आ रही हैं। आप आपने देखा होगा जब किसी के ऊपर इस तरह की कोई शक्ति हावी हो जाती है तो कैसे इंसान रिएक्ट करता है। अब मैं सब कुछ तो आपको करके बता नहीं सकता हूँ।
तो गांव वाले समझ जाते हैं कि जो वो काला जादू कर रहे थे ना वहां पर, लग रहा है वो पूरा हो गया है इन पर। तो जब भी उनमें से एक बुजुर्ग कहता है कि एक काम करते हैं, इनको मार देते हैं, ऐसा ना हो इनके काले जादू का असर हमारे ऊपर आ जाए। तो दूसरा बुजुर्ग कहता पागल वागल हो क्या, किसी के बच्चे हैं ये, जैसे तुम्हारे बच्चे और किसी के बच्चे नहीं है क्या, कैसे मारने की बातें कर रहे हो तुम इन्हें? तो बोला फिर क्या करें, वो बोल के भी गया कि इन्हीं के हाथ से तुम्हारा नाश करवाएंगे, और जानते हो ना सदियों से सदियों से वो लोग इस जंगल में रहते आए आए हैं वो तांत्रिक। हमारे बड़े बुजुर्ग बताते थे कि ये इतने खतरनाक हैं, ये पता नहीं किस काली किन काली शक्तियों और शैतान की पूजा करते हैं लोग। बोला कुछ भी सही, हम नहीं मारेंगे इन्हें, और वो किसी ने भी हाथ लगाया ना तो देखना मुझसे कोई बुरा नहीं होगा। तो गांव के ज़्यादातर लोग इस पक्ष में देखे, नहीं नहीं यार मारेंगे वारेंगे क्या है, कोई ये कोई तरीका है, और देखना ये फॉर्चूनर गाड़ी है, ये किसी रईस खानदान के बच्चे लग रहे हैं हमें, बाद में देख लेना पुलिस पुलिस के चक्कर में तुम ही आओगे। तो बोला फिर क्या करें, ये तो देखो ये तो अलग ही रूप दिखा रहे हैं अपना। जब ये लोग क्या करते हैं, किसी तरीके से पकड़ पकड़ कर इन्हें बांध कर गांव वाले, अब पूरा गांव इकट्ठा हो चुका है, रात के लगभग एक डेढ़ बज रहे हैं, डेढ़ दो, पूरा गांव इकट्ठा हो चुका है। गांव वाले पकड़ कर इन्हें ले जाते हैं अपने जो गांव का मंदिर होता है, और इस गांव का जो मंदिर है उसकी अपनी एक मान्यता भी है। जैसे होता ना, जैसे मैं भी हूँ, हमारे यहाँ जाते हैं एक मंदिर में जो गया जी में है, वहाँ पर जाते हैं ताकि अपने पूजा पाठ के लिए एक होता है ना स्पेशल एक हमारा मंदिर होता है कि जहाँ पर साल में एक बार जाना ही जाना होता है। तो ये वो मंदिर है जो इन गांव वालों का तो है ही है, लेकिन इसके अलावा बहुत दूर दूर से लोग साल में एक बार जरूर आते हैं यहाँ पर, कुछ स्पेशल डे होता होगा। बहुत सिद्ध मंदिर है भगवान भोलेनाथ का। अब ये मंदिर की बाउंड्री से बाहर ही आवाज लगाते हैं, पंडित जी पंडित जी, पंडित जी आते हैं। अब रात को इतने बजे बोलो कौन है, क्या हो गया? तो उनमें से एक बूढ़े अंकल, मतलब बूढ़े बाबा बोलते हैं कि पंडित जी ये बच्चे हमें वहाँ मिले थे, और वो आप जानते हैं ना वो जंगल वाले काले जादू वाले जो टोली है पूरी, ये उन्होंने बेहोश कर रखे थे और इनके ऊपर कुछ तंत्र मंत्र कर रहे थे। बोले क्या, और तुम इन्हें यहाँ क्यों ले आए फिर? बोलो फिर क्या करते, वहां छोड़ देते तो जानवर खा जाते रात को इन्हें, बेचारे बेहोश थे। तो पंडित जी बोलते हैं ये तुमने बहुत बड़ी गलती करी, उन तांत्रिकों के बीच में आना सही नहीं है। अब अब क्या काम है, मुझे क्यों जगा रहे हो रात को जब लेके आए हो तो? बोला देखना ये कैसी हरकतें कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है इनके अंदर कुछ प्रेत आत्माएं या कुछ उन्होंने जो पीछे छोड़ दिए होंगे ना उन तांत्रिकों ने, ये अब इन बेचारे बच्चों के शरीर पर हावी हो रहे हैं और ये देखना कैसे कर रहे हैं, हमसे तो देखा भी नहीं जा रहा बिल्कुल।
तो पंडित जी बोलते हैं, अब तुम चाहते क्या हो मुझसे? बोले, एक काम करो, भगवान के दर्शन करवा दो, भगवान के दर्शन से एकदम ये ठीक हो जाएंगे। अब पंडित जी जानते तो हैं कि इस मंदिर की इतनी शक्ति है, लेकिन आप लोग जानते होंगे, जो कोई भी हिंदू धर्म से वास्ता रखते हैं वो लोग जानते हैं कि रात को द्वार बंद कर दिए जाते हैं मंदिर के, ताकि भगवान को भी आराम करने का मौका मिल सके, ऐसी मान्यता है। पंडित जी बोलते हैं कि देखो, द्वार तो मैंने कर रखे हैं बंद, अब वो खुलेंगे सुबह पांच बजे पूजा के बाद, जब तक तो मैं द्वार खोल नहीं सकता मंदिर के अंदर के, लेकिन एक काम करो, इस मंदिर की शक्ति इतनी है ना कि इस गेट के अंदर ले आओ जो मेन बाउंड्री के अंदर है, और तुम लोग बाहर हो जाओ। ये कुछ नहीं करेंगे, ना यहां से जाएंगे और ये कुछ नहीं कर पाएंगे, यहीं रहेंगे, जो कुछ भी करेंगे इस बाउंड्री के अंदर अंदर ही रहेंगे। ये गांव वाले बहुत जोर लगाकर उन्हें उस बाउंड्री के अंदर ले आते हैं। अब बाउंड्री के अंदर आते के साथ चीखें मारने लग रहे हैं ये लोग। आप समझो कि पतली दुबली सी लड़की इतना ऊंचा ऊंचा उछल जा रही है, मतलब जमीन से चार चार फुट ऊंचा उछल जा रहे हैं लोग। आवाजें आ रही हैं कैसी कैसी, बहुत भयानक आवाजें निकाल रहे हैं ये लोग। तुम ले आए हो इन्हें यहां तो, लेकिन ये बचेंगे नहीं। उनके अंदर से ही कुछ बोल रहा है। अब पूरी रात यही ड्रामा चला रहता है। जो लोग सो भी रहे थे ना गांव में, वो ये चिल्लम चिल्ली सुन के एकदम सब लोग आ जाते हैं देखने के लिए कि अरे मंदिर की बाउंड्री के बाहर से कि हो क्या रहा है, देखें तो सही जरा। लगभग दो तीन घंटे यही ड्रामा चलता है पूरी रात। सुबह पांच बजे पंडित जी भगवान भोलेनाथ की आरती वारती करके और मंदिर के द्वार खोलते हैं, मेन मंदिर के। मंदिर के द्वार खुलते के साथ ही ये चारों के चारों रेंगते हुए, जैसे कोई लेट जाए और लेट के चले, लेट के चलते नहीं ऐसे सरकते हैं आगे को, वैसे सरकते सरकते सीढ़ियों पे जाके आगे भगवान के आगे माथा टेक कर और बेहोश हो जाते हैं। ऐसा लग रहा था कि पीछे से इन्हें कोई शक्ति खींच रही थी और इन्हें अंदर जाने नहीं दे रही थी मंदिर के जो द्वार। लेकिन कोई भी शक्ति हो भाई, भगवान भोलेनाथ, कालों का काल महाकाल बोला जाता है इन्हें, कोई भी शक्ति इनसे ऊपर नहीं है। तो पंडित जी बोलते हैं अब कोई टेंशन वाली बात नहीं है, अब ये लोग यहां कुछ नहीं कर पाएंगे, यहां कुछ नहीं होगा, अब देखो उठाओ उन्हें, पानी वानी डालो उनके ऊपर।
तो पंडित जी के कहने पर वो गाँव के लोग अंदर आ जाते हैं, भगवान भोलेनाथ को सुबह सुबह का प्रणाम और उठाते हैं उन बच्चों को। पूरी रात जिसने कभी देखा हो, देखिए आप में से अगर कभी किसी ने किसी को देखा है तो मेरी बात समझ रहा होगा कि जिसके साथ पूरी रात ऐसा हुआ हो, कोई और शक्तियां, और एक आध शक्तियां नहीं, पता नहीं कितनी शक्तियां छोड़ रखी थी उन तांत्रिकों ने इनके शरीर में। इतनी शक्तियां जब शरीर पर पूरी रात हावी रहती है ना, तो सुबह क्या हालत हो जाएगी होश में आने के बाद भी। शरीर टूट रहा है इनका एकदम, और बुरे हाल हो गए हैं इनके। उठ के होश में आते हैं फिर बेहोश हो जाते हैं। तो गांव का वो जो डॉक्टर है वो देखकर बोलता है, देखो भाई ये जो हालत है ना इनकी, मेरे बस की तो है नहीं, एक काम करो इनके माँ बाप को फ़ोन कर दो, किसी तरीके से इनके फ़ोन वोन में से गाड़ी में नंबर वंबर निकाल के और इन्हें हॉस्पिटल में भर्ती करवा दो, पास में जो गांव शहर में जो हॉस्पिटल है। तो सब लोग ऐसा ही करते हैं और हॉस्पिटल ले जाते हैं उन्हें। उनके माता पिता को कॉल किया जाता है और माता पिता एक दिन के अंदर अंदर ही शाम तक आ जाते हैं। सारी कहानी बताई जाती है कि ऐसा ऐसा हुआ, वो तांत्रिक वांत्रिक वहाँ थे, हमने मना भी किया, आपके बच्चे नहीं माने। तो वहीं आकाश के जो पिताजी हैं वो इतना गुस्सा हो रहे थे आकाश पर कि इस लड़के से मैं इतना परेशान हूँ, ये हर हफ्ते निकल जाता कहीं ना कहीं घूमने के लिए, और भगवान मेरा बच्चा बस बच जाए इस बार, बाकी अब मैं इसे कहीं नहीं जाने दिया करूँगा। और गांव वालों को thank you बोलते हैं, शुक्रिया अदा करते हैं उनका, बोलते जी आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारे बच्चों को ऐसे ऐसे बचा के लाए उन लोगों से। और वो लोग कहाँ मिलेंगे आप बताओ, मैं उनके पास ही चला जाता हूँ, उनसे माफ़ी मांग लूँगा। तो ये गांव वाले बोलते हैं, भाई साहब बाबूजी उनके पास मत जाना, वो बहुत खतरनाक लोग हैं, आपके बच्चों को हम कैसे कैसे बचा के लाए, और पता है रात को क्या क्या हुआ था आपके बच्चों के साथ, ऐसी प्रेत बाधा हो गई थी इनके साथ। अब इतनी बड़ी कंपनी का मालिक, इतने बड़े ऑफिस का मालिक, पढ़ा लिखा इंसान कैसे मान ले कि ऐसी भी कोई चीज़ होती है। सुनता तो हर कोई है, लेकिन कई लोग होते हैं ना वो ज़्यादा मॉडर्न हो जाते हैं, वो मानते मानते हैं नहीं किसी की बात को। तो ये सुन तो लेते, बोले हाँ जी हाँ जी, लेकिन उनकी बात को थोड़ा इग्नोर सा कर देते हैं और तुरंत अरेंज करते हैं एम्बुलेंस और अपने बच्चों को ले जाते हैं दिल्ली। दिल्ली के एक बड़े अस्पताल में भर्ती करवा देते हैं उन्हें और एक दो दिन में नॉर्मल होने के बाद अपने घर ले आते हैं। अब ये नॉर्मल मतलब मैं कह रहा हूं कि शरीर से नॉर्मल हुए हैं वो लोग, ये लोग एकदम सुम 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 रहते हैं एकदम, चारों के चारों। बाकियों के पेरेंट्स भी आ जाते हैं वहां पर, और चारों ऐसे रहने लगे हैं हॉस्पिटल में ही जब थे ये, बिल्कुल शांत एकदम, जैसे जिंदा लाश कह सकते हैं आप इनको।
घर ले आते हैं, पता नहीं न्यूरो के डॉक्टर्स को, दिमाग वाले डॉक्टर जो होते हैं और साइकाइट्रिस्ट, पता नहीं किस किस को दिखाते हैं आकाश के पिताजी, सारे बच्चों को दिखाते हैं कि मैं मेरे बच्चे के दोस्त हैं सब के सब, तो मेरे बच्चे ही हुए, पर कोई फ़ायदा नहीं होता इन लोगों को। अब आप लोग समझ रहे होंगे कि इन लोगों का, इन लोगों को ना कोई मानसिक सदमा पहुंच चुका है इन बच्चों को, सबको सबको। आकाश, अब बच्चे तो नहीं कह, कह सकते, काफ़ी भाई एजिड लोग हैं ये लोग, पच्चीस पच्चीस तीस तीस साल के लोग हैं, तो इन लोगों को कोई सदमा पहुंच चुका होगा। असल में इन्हें कोई सदमा नहीं लगा हुआ है। जो प्रेत और जो आत्माएं और जो शक्तियां, जो काली शक्तियां उन तांत्रिकों ने इनके पीछे छोड़ी हुई थी या जो कुछ भी इनके शरीर में प्रवेश करवा चुके थे वो लोग, वो शक्तियां इनका पीछा नहीं छोड़ रही थी। चले जाते हैं सब लोग अपने अपने घर हॉस्पिटल से, और हर हर किसी के घर में, जैसे आकाश हो गया, नीलम हो गई, प्रशांत हो गया, ईशा हो गई, इन सब के घर में इनके पेरेंट्स क्या नोटिस करते हैं कि हर एक इंसान अलग अलग, एक एक इंसान इनमें से पाँच पाँच दस दस लोगों का खाना खा जाता है और खाना मांगता ही रहता है। जैसे एक आदमी के अंदर आठ दस लोग बैठे हुए हों एक कमरे में और वो लोग खाना खाए जा रहे हों, एक आदमी आठ आठ दस दस लोगों का खाना खा जाता है। तभी इनके जो आकाश के घर में ये काम तो सबके साथ हो रहा था, तो आकाश के साथ भी सेम हो रहा था। तो आकाश के यहाँ जो नौकर है ना, इनका बहुत पुराना नौकर है, मतलब एजड है, मतलब पैंतालीस वैतालीस पचास साल के। तो वो आकाश के पिताजी को बताते हैं, बोले साहब ये आकाश बाबा ना अकेले पाँच पाँच दस दस लोगों का खाना खा जाता है, अकेले में बैठा रहता है बिल्कुल अंधेरे में, हम जाते तो हमें भी डर लगता है उनके साथ जाने, पास जाने से, और वो अजीब सी आवाज़ें निकालते रहते हैं, जैसे उनकी सांस फूल रही हो और पता नहीं। साहब आप इन्हें किसी और को दिखा लो। और पता है साहब, कई बार तो ये रात को हमने देखा है कि कोठी से बाहर जाने की कोशिश करते हैं, और हमने कई बार पकड़ पकड़ के इनको, इन लोगों को अंदर लेके आए हैं साहब को। बोला एक काम करो, आज का जो खाना है ना वो मेरे साथ टेबल पे दो और मैं देखता हूँ, और बच्चा खा रहा है तो क्या दिक्कत है। बोला साहब आठ दस लोगों का खाना, आप समझ रहे हो ना, आप खा जाओगे साहब, आपको ज़्यादा भूख होगी तो आप दो लोगों का खाना खा जाओगे। बोला कोई नहीं, आज आप मेरे सामने खाने देना तुम। तो वो आज आकाश के जो नौकर है ये अंकल जी, ये खाना देते हैं जितना नॉर्मल खाना दिया जाता था हमेशा। खाना खाते के साथ ही आकाश बोलता और खाना लाओ, मुझे और भूख लगी है। तो आकाश के पापा बोलते हैं कैसे बोल रहा है तू, कैसे बात कर रहे हो बेटा, ये आराम से बोलो, खाना और चाहिए तो। बोले एक काम करो, जाओ और खाना लेके आओ बच्चे के लिए। और खाना लेके आते हैं जी, वो चार पांच रोटियां और, और सब्जी वब्जियां और डाल देते हैं वहां पे, उसे भी खा जाता है। और खा ऐसे रहा है जैसे कोई जंगली आदमी खा रहा हो।
आवाज और खाए जा रहा है, मुझे और भूख लगी है, और खाने का दो मुझे। इसके पिताजी भी एक बार को डर जाते हैं और तुरंत इशारा करते हैं नौकर को, एक काम करो, जितना खाना के लिए बोल रहा है इसे उतना खाना दो और तुम ज़रा मेरे साथ बाहर आओ। तो उनका जो नौकर था उससे पूछते हैं कि क्या तुम्हें पता है कि क्या ऐसा क्यों हो रहा है इसके साथ? बोला साहब मैं आपको बताने की कोशिश कर तो रहा था, लेकिन मुझे डर लगता है आपसे, आप ये सब चीज़ें मानते नहीं हो ना साहब। बोला नहीं नहीं बता क्या है ऐसा। बोला साहब मुझे तो ऐसा लगता है कि जब से बाबा वहाँ से आए हैं ना, तो इनके ऊपर किसी प्रेत या भूत, किसी आत्मा का कोई कोई काला जादू वादू तो नहीं कर दिया किसी ने इनके ऊपर। तो जब ही आकाश के पिताजी को याद आता है कि वो गांव वाले बोल रहे थे कि वो तांत्रिक वांत्रिक उन्हें काले जादू के बीच में से उठा के लाए हैं हम इन्हें। तो ये सोचते हैं कि एक काम करता हूँ, बाकी बच्चों के पेरेंट्स को पता करता हूँ कि अगर उनके साथ नहीं हो रहा होगा तो हो सकता है मेरे बेटे को दिमागी सदमा पहुंचा है। तो वो कॉल करके पूछते हैं भाई नीलम के घर वालों से और प्रशांत के घर वालों से। तो सब जगह सेम स्टोरी हो रही है, सब कुछ बिल्कुल बराबर चल रहा है सब जगह, सब लोग ऐसे ही खाने खाना खा रहे हैं जंगलियों की तरह, आवाज़ें आ रही हैं। और इनमें से जो नीलम नाम की लड़की है ना, ये अब तक इन चार पाँच सात दिनों में दो तीन बार लगभग आत्महत्या की कोशिश भी कर चुकी है, अपने आप को फांसी लगा देना। इसकी मदर से जो बात हुई तो बोल रही हम तो पता नहीं क्या करें, हमारे कुछ समझ में नहीं आ रहा है भाई साहब, कुछ आप ही कुछ बताओ कहाँ लेके चले हम इन्हें, किस डॉक्टर के पास दिखाएं, जब मेरे बच्चे को पता नहीं किस चीज़ का सदमा लग गया इन बच्चों को। तो आकाश के पिताजी उस नौकर से दोबारा पूछते हैं कि तुम्हें पता है कि यहाँ इनका इलाज कैसे हो सकता है? तो बोला साहब मुझे ये तो पता नहीं कि ये इलाज कौन बाबा वाबा कौन करेगा, लेकिन हम तो ये जानते हैं कि राजस्थान में एक मंदिर है मेहंदीपुर बालाजी के नाम से, आप ना इन्हें बस वहाँ ले जाओ किसी तरीके से। वहाँ तो जाने के बाद आप समझ लो कि जितनी भी शक्तियां, जो कुछ ये गलत शक्तियां हमारे बच्चों को हमारे बाबा के ऊपर पीछे पड़ी हुई हैं, जो बालाजी महाराज हैं उन्हें वहीं बांध के रख लेंगे। तो आकाश के पिताजी बोलते तुम्हें पता है ना इस मंदिर का? तो बोला हाँ साहब मुझे पता है, मैं गया भी था एक बार अपने एक रिश्तेदार के साथ, और वहाँ की मैं आपको महिमा क्या बताऊँ, वहाँ जो कोई भी जाता है ना तो अपने सारे कष्ट वहीं छोड़ आता है, बालाजी महाराज सबके कष्ट हर लेते हैं। अब भाई हिंदू परिवार है ये भी, कौन बजरंगबली को नहीं जानता, हनुमान जी को कौन नहीं जानता, भगवान श्री राम को कौन नहीं जानता। तो इन्हें विश्वास हो जाता कि हाँ यार ये लग रहा सही बोल रहा है। और देखिए जब अब बात अपने बच्चे के ऊपर आती है ना तो मॉडर्नाइजेशन सब धरी रह जाती है कि मैं इसे नहीं मानता उसे नहीं मानता। और वहीं आकाश की मम्मी जो है उन्होंने आकाश के पापा का जीना हराम कर रखा है कि अगर मेरे बेटे को कुछ हो गया तो मैं तुम्हें भी नहीं छोड़ूंगी, मैं बता रही हूँ मैं भी मर जाऊंगी इसके चक्कर में। तो ये लोग उन सबको कॉल करते हैं, बाकी सब बच्चों के पेरेंट्स को, और आकाश के पिताजी अरेंज करते हैं और सब लोग ये अपने वो जो नौकर है उनके साथ, क्योंकि पता तो उसे ही था, हालांकि बालाजी महाराज का मंदिर कौन नहीं जानता, पर फिर भी वो इस नौकर को साथ ले जाते हैं कि भाई इसे सब कुछ पता है वहाँ के बारे में तो सही रहेगा। अब ये लोग आज ही मंदिर पहुंच जाते हैं, सुबह सुबह एकदम। मंदिर पहुंचने के बाद वहाँ किसी को बताते हैं जाके कि ऐसा ऐसा हमारे बच्चों के साथ किसी को किसी ने काला जादू कर दिया है और देखना हमारे बच्चों की हालत बहुत ख़राब है। तो वहाँ एक जो कोई भी साधु महात्मा जो भी थे उन्होंने बोलते हैं कि एक काम करो, एक हवन कुंड यहाँ तैयार करवाओ और देखते हैं, और बाकी तुम सब टेंशन छोड़ दो, जो कुछ होगा ना अब बालाजी अपने आप संभाल लेंगे। मंदिर के अंदर जैसे ही ये लोग घुसते हैं, जो जहाँ पर वो पंडित जी या बाबा जो कुछ पूजा वूजा या बजरंगबली का नाम लेकर कुछ अर्चना करते हैं, ये लोग एकदम अपने उग्र रूप में आ जाते हैं चारों के चारों। और वहां जो बाकी सब लोग देख रहे हैं ना, तो वो लोग देखकर भी हैरान हो जाते हैं कि बाकी सब भी हैं यहाँ पर, तो सब ऐसे ही आते हैं, लेकिन ये लोग जो आतंक मचा रखा था ना उन्होंने, जो इनके चीखने चिल्लाने की आवाजें आ रही थी, कभी उछलना, कभी नीचे गिरना, कभी अपना सर धरती पर मारना, कभी इस बाबा को धमकाना, मैं हम तो तुझे भी मार देंगे और इन्हें कोई नहीं बचा पाएगा, ये उस नदी के बलि है, ये भी वहीं जाएगी ये बलि। तो वो पंडित जी तो दिन रात यही देखते रहते होंगे, तो वो बोलते हैं, बोला ऐसा है ये वहीं जाएंगे ना बेटा, तुम नहीं जाओगे भी यहाँ से, जो तुम इसके शरीर में घर करके बैठे हो ना, अब तुम में से एक नहीं जाएगा। अब मैं बालाजी महाराज से वो मतलब अपने मन ऐसे करके हाथ जोड़ के, और बालाजी महाराज मैं आपसे वो करता हूँ कि इन बच्चों को ये करें, वो जैसी भी वो प्रार्थना करता है। और ये जो, जो कोई भी शक्तियां इसके अंदर हैं, अगर वो लोग इनके शरीर को ना छोड़ें तो बालाजी महाराज इनका, इनका सर्वनाश कर देना तुम। अब भाई बालाजी की तो महिमा किसने नहीं सुनी। आधा पौना घंटा यही ड्रामा चलता रहता है। और जहां ये लोग अब तक ये अंदर जो शक्तियां जो थी चीख चिल्ला रही थी ना और डरा रही थी सबको कि हम इन्हें मार देंगे, अभी मार देंगे, ये कर देंगे, तो वहीं देखकर वो आकाश के घर वाले जो थे वो डर भी रहे थे कि हमारे बच्चे देखो अपने साथ क्या क्या कर रहे हैं। बोलो आप टेंशन मत लो, बालाजी इन बच्चों को कुछ नहीं होने देंगे, जो कुछ होगा इनके अंदर जो बैठी शक्तियां हैं ना, जब तक वो हार नहीं मान जाएंगी, जब तक अब आप भी बीच में चले जाओगे कुछ नहीं हो सकता। थोड़ी देर में ही वो शक्तियां हार मान जाती हैं और बोलती हैं हमें क्षमा कर दो, बस हमें छोड़ दो यहाँ से, हमें छोड़ दो, हमें, हमें वो मत। तो बोला ऐसा है अब तुम नहीं जाओगे कहीं भी, अभी थोड़ी देर पहले बोल रहे थे ना तुम कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, अब बेटा यहीं बंधे रहोगे तुम जिंदगी भर, आप नहीं जा पाओगे।
और रही उस तांत्रिक की बात, तो उसका इलाज भी बालाजी अपने आप कर देंगे। ऐसा कहने के बाद वो शक्तियां हार मान जाती हैं और ये लोग लगभग शाम वाम तक नॉर्मल होते हैं। देखिए, इतना जब शरीर जो इतना खेल चुका है, जो जिसके शरीर जो है, ऐसा हरकतें इसके साथ हुई हैं, पहले वहाँ हुई उस मंदिर में, फिर यहाँ हुई, तो कैसा शरीर हो गया होगा उनका। तो शाम तक नॉर्मल होते हैं। तो ये जो आकाश के पिताजी हैं, जाते हैं कुछ पैसे वैसे लेकर उन पंडित जी के पास कि जी मैं आप दक्षिणा के रूप में आपको ये, बोला पैसे वैसे नहीं चाहिए भाई किसी के। तो बड़ा संकोच करते हुए ये आकाश के पिताजी और बाकी सब लोग पूछते हैं कि बाबा जी, जहां इन बच्चों के साथ ये हुआ था ना, वहां पे भोलेनाथ का एक मंदिर था और वहां भी इन्होंने ऐसा करा था, लेकिन वहां ये सुबह ठीक हो गए थे एकदम। तो वो लोग बोल रहे थे कि अब ठीक है, आप ले जाओ इनको। तो बोला ऐसा है, भोलेनाथ के सामने तो ये लोग उस समय इनके शरीर से हट गए थे, क्योंकि उस मंदिर के आसपास की जो शक्ति है ना, उन्होंने इनको भगा दिया था। लेकिन जैसे ही ये वहां से थोड़ा दूर हुए, वो शक्तियां वापस इनके पीछे हो ली। इस चक्कर में ऐसा हुआ था। तो बोले बाबा जी कहीं अब दोबारा तो हमारे बच्चों के साथ ऐसा नहीं हो जाएगा? <laughs> तो पंडित जी हंसने लग जाते हैं। बोला ऐसा है, बालाजी महाराज के यहाँ से ना सिर्फ इंसान जा सकता है, ऐसी शक्तियों को वो बांध के मारते हैं और ये शक्तियां अपने आप नष्ट हो जाएंगी कुछ दिन में। और अब मैं आपको एक बात बता दूं कि यहां से कोई प्रसाद लेके मत जाना घर, जैसे मुझे पैसे दे रहे थे किसी के चक्कर में आके प्रसाद प्रसाद लेके घर चले जाओ। उन प्रसाद के साथ ऐसा ना हो आपके घर पे कोई बाधाएं आप उस प्रसाद के साथ चली जाएं। तो बोले पंडित जी मैं आपका बहुत बहुत आभारी रहूंगा जिंदगी भर। और वो अपना कार्ड वार्ड दे के आते हैं। बोले पंडित जी कभी भी मंदिर में किसी भी तरीके के डोनेशन की ज़रूरत हो, कुछ भी हो, तो सबसे पहले मुझे याद करना। और वो उसी दिन वहाँ पाँच लाख रुपए का चेक देकर आते हैं उस मंदिर के ट्रस्ट में, और वो सब लोग आ जाते हैं और बिल्कुल एकदम सही है आज, आज भी वो सब लोग। और जहां बात करें ना कि ये लोग घूमने की बहुत वो थे ना कि हर हफ्ते कहीं ना कहीं घूमने जाना है, शाम को पब जाना है, आज यही चार लोग हैं। गौतम जैसा बता रहा था कि वही आकाश है, वही नीलम है, वही प्रशांत और ईशा हैं। ये लोग जहां हर हफ्ते में ऊटपटांग जगह घूमने की कोशिश करा करते थे कि भानगढ़ जाना है, कि, कि जैसलमेर में ऐसी जगह जाना है जहां पर देखते हैं क्या होता है, आज जाते हैं सिर्फ हनुमान जी के मंदिर। सीपी में जो हनुमान जी का मंदिर है ना, बड़ा वाला, बहुत जो लोग दिल्ली से सुन रहे हैं उन्हें पता होगा कि है। ये लोग अब हर हफ्ते, हर हफ्ते सिर्फ बजरंग बली के मंदिर ही जाते हैं। और अगर बाहर भी कहीं घूमना है तो सिर्फ मंदिरों में घूमते हैं आजकल, मंदिरों के दर्शन करने जाते हैं सिर्फ।
देख रहे हैं, एक घटना, एक ऐसा एडवेंचर जिसके चक्कर में लोग निकले थे, उन्होंने इनका जीवन कैसे बदल के रख दिया। और ये लोग कभी नहीं भूलते। इवन दो जो स्टाफ का जितना जितना भी इनका स्टाफ है आकाश का, उन सबको बोलता है कि कभी ऐसी जगह मत जाना भाई, और कभी भी किसी तांत्रिक वांत्रिक के चक्कर में कभी मत पड़ना। ये वीडियो बनाना और ये कि कहीं कुछ अलग सा हो रहा है तो चलो उसकी वीडियो बना लेते हैं, कभी ऐसा कोशिश मत करना, क्योंकि कभी कभी ये तुम्हारी जान पर बन के आ सकती है। तो यहीं हो ख़त्म होती है हमारी ये कहानी, और आप सुन रहे थे सूरज यादव को। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली ही एक और ऐसी सच्ची, डरावनी और अद्भुत कहानी के साथ। ओम नमः शिवाय, जय श्री बालाजी, हर हर महादेव।